आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, let's start the question. Question here is whether the growth in plants is definite or indefinite. तो यहाँ पे हमें पूछा गया है कि जो प्लांट्स हैं इनकी जो ग्रोथ है वो definite या फिर indefinite होती है। तो सबसे पहले अगर हम definite ग्रोथ के बारे में बात करते हैं तो definite ग्रोथ जो है ये हमारी ग्रोथ होती है जो कि लिमिटेड होती है। मींस यहाँ पे जो ग्रोथ है वो प्री डिसाइडेड होती है कि सिर्फ इसकी जो है इतनी ही ग्रोथ होनी है। बट अगर हम यहाँ पे प्लांट्स की बात कर रहे हैं तो जो हमारे प्लांट्स हैं आपने देखा होगा अपनी रियल लाइफ में भी कि ये जो है ग्रोथ करते रहते हैं year after year. Okay, plants में जो है कैपेसिटी होती है फॉर द अनलिमिटेड ग्रोथ। यहाँ से क्लियर होता है कि जो हमारे प्लांट्स हैं इनमें indefinite ग्रोथ होती है। अब यहाँ पे ये अनलिमिटेड ग्रोथ को क्यों शो करते हैं? बिकॉज एज वी नो कि इनमें जो है प्रेजेंस होती है मेरिस्टेम की, और मेरिस्टेम्स जो हैं इस एरिया पे हमारे जो सेल्स हैं वो कॉन्टिन्यूसली डिवाइड करते रहते हैं। मीन्स यहाँ पे जो ग्रोथ है वो होती रहती है। ये जो है इमॉर्टल होता है, ये जो हमारे एरिया है ये कभी नहीं मरता है, जिसकी वजह से यहाँ पे कॉन्टिन्यूसली ग्रोथ देखी जाती है प्लांट में। प्लांट्स में जो मेरिस्टेम है ये रूट्स और स्टेम पे प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए मोस्ट ऑफ द टाइम हम जो है इसे ओपन टाइप ऑफ ग्रोथ कहते हैं। So this is all about the definite and the indefinite growth.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।